नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC UTKARSH में। मेरा नाम है पूजा द्विवेदी और आज मैं जिस विषय के बारे में चर्चा करने जा रही हूँ वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से। रीज़न बीइंग क्योंकि ये पॉलिटी का पार्ट है, इसलिए क्वेश्चंस इसमें से मेंस के लिए भी आएंगे, प्रीलिम्स के लिए भी आएंगे। गृह मंत्रालय ने अभी अभी कुछ ही समय पहले जिले, अ, पांच जिले बनाने की बात की है। कहाँ पे? लद्दाख में। लद्दाख वैसे ही बहुत लंबे समय से चाह रहा था कि उसे फिफ्थ शेड्यूल के अंदर स्पेशल स्टेटस दिया जाए, पर अब नए जिले जो बनाए हैं वो क्यों बनाए हैं, कहाँ बनाए हैं, ये सारी चीज़ें हम विस्तृत तौर से देखेंगे। तो पहला देख लेते हैं, ये हमारे होम मिनिस्टर हैं honourable Amit Shah ji. He deals with the most important and pressing details for what? For what? For the internal structure of country. The internal structure of the country is a very important one. हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने घोषणा की है कि केंद्र सरकार लद्दाख में पांच नए जिले बनाएगी। इसके पहले लद्दाख क्या चाहता था कि fifth schedule of the Indian constitution के अंतर्गत इसको एक स्पेशल स्टेटस दिया जाए। और ये स्पेशल स्टेटस इसे क्यों चाहिए था? क्योंकि ये एक बहुत important scheduled tribe inhabited area है, यानी कि यहाँ पे जिस प्रकार से इसको एक अंडरस्टैंडिंग मिली है शेड्यूल्ड ट्राइब्स को, इनकी एक डिफरेंट लैंग्वेज है, डिफरेंट लैंग्वेज, डिफरेंट लाइफस्टाइल है, इनकी इकोनॉमी अलग है। ये इंटरनेशनली बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चीन से अपनी सीमा साझा करते हैं, तो इसलिए इसको इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस का यूनियन टेरिटरी माना गया है। और 2019 में जब जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था, ये याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था 2019 में, तो बाइफरकेट करके दो यूनियन टेरिटरीज या केंद्र शासित प्रदेश बने थे। एक तो जम्मू कश्मीर बना था और एक लद्दाख। जम्मू कश्मीर में ये हमें ध्यान देना है कि लेजिस्लेटिव असेंबली दी गई है, लद्दाख में इनकी कोई लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है, जिस वजह से इनके जितने भी इंपॉर्टेंट डिसीजन है वो कौन लेती है? वो केंद्र सरकार लेती है। ठीक है, तो ये एक यूनियन टेरिटरी है, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश है। बहुत लंबे समय से ये स्टेटहुड भी मांग रहा है ताकि ये अपने आप को खुद से स्वशासित कर सकें, यानी कि सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन कर सकें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगर बात करें तो ये नए जिले जांस्कर कौन कौन से याद रखिएगा, जांस्कर है, द्रास है, शाम, नुब्रा और चांगथांग। तो ये पांच नए जिले उभर के आने वाले हैं। अमित शाह ने ये कहा है कि यह कदम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विकसित और समृद्ध लद्दाख के दृष्टिकोण को सरकार साकार करने के लिए ये सरकार महत्वपूर्ण कदम उठा रही है। गृह मंत्री ने एक पोस्ट में ये भी कहा कि विकसित और समृद्ध लद्दाख के निर्माण के प्रधानमंत्री जी के दृष्टिकोण को आगे बढ़ाते हुए एमएचए ने केंद्र शासित प्रदेश में पांच नए जिले बनाने का फैसला लिया है। ठीक है, तो ये देखिए ज़ांस्कर का क्षेत्र है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है करगिल का। करगिल में ही 1999 में युद्ध हुआ था पाकिस्तान और भारत के बीच में, जब भार-, जब पाकिस्तानी आर्मी यहाँ पे घुसपैठियों, घुसपैठियों की तरह अंदर आके एक ह्यूज चंक ऑफ इंडिया ले जाना चाह रही थी। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। तो ज़ांस्कर ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, इसको भी याद रखिएगा। यहाँ पे पूरा जो आपको वे दिया है मनाली हिमाचल प्रदेश से किस प्रकार से ज़ांस्कर के पास आना है, यहीं पे आपको किश्तवाड़ नेशनल पार्क भी मिल जाएगा, हेमिस नेशनल पार्क भी ज़ांस्कर के आसपास ही पड़ रहा है। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज हैं। इसके अलावा लद्दाख, जैसे कि मैंने बताया, एक केंद्र शासित राज्य, केंद्र शासित प्रदेश है। ये चीन के तिब्बत क्षेत्र के साथ अपनी सीमा साझा करता है और यहीं पे गलवान वैली का इशू चल रहा है। ये अक्साई चीन का एरिया माना जाता है, ये इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड अक्साई चीन है, बट भारत क्योंकि हम मानते हैं जम्मू कश्मीर एक इंटीग्रल एरिया रहा है, तो लद्दाख हमारा एक पूरा का पूरा इंटीग्रेटेड पार्ट है इंडिया का। ठीक है, अक्साई चीन है। फिर उसके बाद ये पैंगोंग सो लेक है, इसके अलावा ये सोमोरेरी लेक है और ये सोकर लेक है। There after यहाँ पे ले है, ये नुब्रा नदी है जो कि श्योक नदी की ही सहायक नदी है। ये नुब्रा ग्लेशियर से निकलती है, इसको याद रखना है, नुब्रा ग्लेशियर से निकलती है। ठीक है, और ये श्योक नदी है। श्योक नदी खुद किसकी पार्ट है, किसकी लेक, किस रिवर की पार्ट मानी जाती है, ये इंडस की, सिंधु नदी की इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी मानी जाती है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। साथ ही साथ यहाँ पे क्वेश्चन स्मैश द फॉलोइंग मैंने नदी प्रणाली पे बनाया था, तो सिंधु नदी प्रणाली में मैंने एक्सपेंसिवली ये कवर किया है किस प्रकार से अलग-अलग नदियां हैं। ठीक है, और हम जानते हैं कि लद्दाख बहुत हाई ऑल्टीट्यूड एरिया में है, जिस वजह से यहाँ पे स्पेशली अगर मैं लद्दाख की बात करूँ, यहाँ की इकोनॉमी बहुत अलग है। टूरिज्म है यहाँ पे, पर बहुत समय हमने देखा है कि टूरिस्ट भी अपनी जान गंवाते गंवाते बचते हैं। रीज़न, एक तो हाई ऑल्टीट्यूड है और दूसरी चीज़ यहाँ पे कंटिन्यूसली ऑक्सीजन सप्लाई होने की कमी से, यहाँ ऑक्सीजन सप्लाई कम है, इस वजह से बहुत सारे टूरिस्ट इसको पार नहीं कर पाते, बहुत सारे इंपॉर्टेंट एरियाज। ये भी ध्यान देना है कि श्योक नदी कहाँ से निकलती है, ये रीमो ग्लेशियर से निकलती है, इसका नाम भी याद रखिएगा। ये किस नदी से निकलती है, रीमो ग्लेशियर से निकलती है। पैंगोंग, पैंगोंग सो लेक यही लेक है जो चाइना की तिब्बत के क्षेत्र में और भारत के साथ साझा हुई है। एक तिहाई पैंगोंग सो भारत में है और दो तिहाई कहाँ पे है, चीन में है। इसके अलावा यहाँ पे सोसांग भी लेक है इंपॉर्टेंट, ये सोकर है और सोमोरेरी। अगर UPSC में पूछा जाए मैप बेस पे क्वेश्चन, नॉर्थ से साउथ, तो सबसे पहले सोसांग है, फिर उसके बाद पैंगोंग सो है, फिर सोकर है और फिर सोमोरीरी है, नॉर्थ से साउथ। ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं। फिर इसके बाद अगर बात करें लेह टू शाम, ये शाम वैली है, यहीं पे शाम का क्षेत्र निकलेगा। अब बात यह है ना कि शाम एक ऐसी जगह, ये सारी ऐसी जगह हैं जो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड नहीं है और लैक ऑफ डेवलपमेंट की वजह से यहाँ पे रेडिकलाइजेशन होने के चांसेस ज़्यादा हैं। यहाँ पे अगर इकोनॉमी एग्रीकल्चरलिस्ट ही रह गई तो ये भी एक बहुत बड़ी परेशानी का परेशानी का मुद्दा बन सकता है। तो हर क्षेत्र को छोटे छोटे क्षेत्रों में विभाजित करके अगर हम नए रूप से वहाँ पे बुनियादी ढांचे बनाएं या और चीज़ें करें तो ये हमारे लिए बेहतर होगी। आगे बढ़ते हैं, ये नुब्रा वैली है, ठीक है। इसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं लामायुरु का क्षेत्र है, पैंगोंग सो तो मैंने आपको बता ही दिया था। ये सारे इंपॉर्टेंट मैप्स हैं आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट रीजन्स हैं जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख के, वो भी हम देख लेते हैं, ठीक है। ये तो देखो आप किश्तवाड़ नेशनल पार्क है, फिर उसके बाद दचिगम नेशनल पार्क है जम्मू कश्मीर में, ठीक है। इसके बाद राजपरियान है, बालताल थजवस है, ओवेरा अरू है, काराकोरम जो कि लद्दाख में है, हीमस नेशनल पार्क लद्दाख में है, फिर उसके बाद ये चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लद्दाख में है। ये सारे एरियाज लद्दाख के आपको देखने को मिल रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जानते हैं यह घोषणा लद्दाख के लिए किस तरह से महत्वपूर्ण है। देखो, गृह मंत्री ने कहा है कि मोदी सरकार लद्दाख के लोगों के लिए प्रचुर मात्रा में अवसर पैदा करना चाहती है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि नए जिले शासन के को ज़मीनी स्तर तक मजबूत करना है, यानी कि वहाँ पे लोगों को एक दूसरे से इस प्रकार से जोड़ना है कि कोई भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ अगर आ रही है तो सबका साथ सबका विकास हो, ये करंट गवर्नमेंट का मोटिव है। यह घोषणा लद्दाख के लिए एक महत्वपूर्ण विकास है क्योंकि नए जिले प्रशासन को विकेंद्रीकृत करेंगे और लोगों के लिए सरकारी सेवाओं तक पहुंच को आसान भी बनाएंगे। दूर दराज और दुर्गम क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को अब स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा एवं रोजगार के अवसर जैसे बुनियादी सुविधाओं तक बेहतर पहुंच प्राप्त भी कराएंगे। अगर मैप जाने union territory of Jammu Kashmir of Ladakh का, तो ये तो लद्दाख है। इससे पहले एक लेह का डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था और एक करगिल का हुआ करता था। अब पांच और ऐड होने वाले हैं, यानी कि अब टोटल सेवन डिस्ट्रिक्ट्स इसमें हो जाएंगे। इसके अलावा इससे पहले लद्दाख में केवल दो जिले थे, ये तो मैंने आपको दिखा दिया, करगिल का क्षेत्र और लेह का पूरा क्षेत्र। अब पांच और आ गए तो कितने हो गए, अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग जिले बनने से सात जिले इन टोटल हो गए। बड़ी आबादी, भौगोलिक क्षेत्र और विकासात्मक आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए पांच नए जिलों को लाया गया है। इससे न केवल प्रशासनिक दक्षता में सुधार होगा बल्कि स्थानीय लोगों के लिए बेहतर शासन और विकास के अवसर भी बढ़ेंगे। भारत के लिए लद्दाख के महत्व के बारे में अगर हम बात करें, देखो पहली बात तो ये हमारे लिए इंटरनेशनली बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बहुत सारे क्षेत्रों के साथ, जैसे कि आपने देखा, अपनी सीमा साझा करता है, ठीक है। तो यहाँ आप जैसे कि मैप में देख सकते हैं, अफगानिस्तान के साथ ये अपनी बॉर्डर या सीमा साझा करता है। ये इसको 105 किलोमीटर्स लॉन्ग हम जानते हैं। इसके अलावा ये अक्साई चीन के क्षेत्र से भी सीमा साझा करता है और पाकिस्तान के क्षेत्र से भी सीमा साझा करता है। तो इंटरनेशनली जैसे कि आप देख सकते हैं इतने सारे रीजन्स के साथ ये सीमा साझा करता है, इस वजह से ये लद्दाख एज अ राज्य एज अ केंद्र शासित प्रदेश हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। इसके अलावा भारतीय सशस्त्र बल बाहरी खतरों का मुकाबला करने एवं भारत की सीमाओं में सीमाओं की सुरक्षा के लिए लद्दाख में एक प्रबल उपस्थिति बनाए रखते हैं आ, रखते हैं। लद्दाख को दर्रों की भूमि यानी लैंड ऑफ पासेस कहा जाता है। इसके बाद दक्षिण एशिया, मध्य एशिया और पूर्वी एशिया के चौराहे पर लद्दाख रणनीतिक अवस्थिति की वजह से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको लामा लैंड भी कहा जाता है या फिर इसको लिटिल तिब्बत भी कहा जाता है। बहुत सारे लोग इसको मानते हैं लिटिल लिटिल तिब्बत, और इसी वजह से चीन इसको अपना एक क्षेत्र मानता है। अगर बात करें ट्रैकिंग एवं पर्वतारोहण को लेकर विभिन्न मठों और बौद्ध यात्राओं तक लद्दाख में पर्यटन में बहुत कुछ है। लगभग 9000 के फीट से 25170 फीट की ऊंचाई पर यह स्थित है। लद्दाख में विशेष रूप से पर्यटन, कृषि एवं नवीकरणीय ऊर्जा जैसे क्षेत्रों में विशाल अप्रयुक्त आर्थिक क्षमता भी मौजूद है। इसके अलावा पेंगोंग और सोमोरीरी जैसी स्वच्छ झीलों एवं पहाड़ों के साथ यह क्षेत्र लुभावने भूदृश्य रखता है, जो रोमांच एवं शांति की इच्छा रखने वाले पर्यटकों को आकर्षित करता है। लद्दाख की उपजाऊ घाटियां एवं नदी बेसिन जैविक खेती एवं बागवानी सहित कृषि विकास को वृहत अवसर प्रदान करते हैं। इसके अतिरिक्त अगर बात करें लद्दाख की प्रचुर धूप एवं पावन संसाधन इसे सौर एवं पवन ऊर्जा परियोजनाओं के विकास के लिए अनुकूल बनाते हैं, जो भारत के नवीकरणीय ऊर्जा लक्ष्यों में योगदान कर सकते हैं। लद्दाख की भूमि प्राचीन रेशम मार्ग यानी कि एंशिएंट सिल्क रूट, ये जो कि चाइना आज बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के नाम से इसे दुनिया भर में प्रसिद्ध कर रहा है, असल में यहाँ पे सिल्क मर्चेंट्स इस रूट को पकड़ के आया करते थे, तो लद्दाख को सिल्क रूट का पार्ट भी माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें नए जिलों के निर्माण से क्या-क्या लाभ होंगे, देखो छोटे जिले बेहतर प्रशासन सुनिश्चित करेंगे। नए जिलों में प्रशासनिक मशीनरी की एक विस्तृत श्रृंखला होगी। जब अलग लेवल से डेवलपमेंट होगा तो यहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेगी। इससे सरकारी योजनाओं को बेहत, का बेहतर क्रियान्वयन, उचित नीति निधि उपयोग, योजनाओं का लाभ तक बेहतर कवरेज आदि होगा। इन सभी से नए जिलों में प्रशासन में भी सुधार होगा। बढ़ी हुई आबादी के लिए सेवाएं आएंगी। नए जिले बढ़ी हुई आबादी के लिए बेहतर सेवा वितरण सुनिश्चित कर सकते हैं। इसके अलावा रोजगार में वृद्धि होगी। नए जिले को ऊपर से नीचे तक नए अधिकारियों की जरूरत होगी, इसलिए इससे सीधे तौर पर सरकारी रोजगार में वृद्धि होगी। इससे अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार के अवसर बढ़ेंगे, जैसे कि स्थानीय लोगों के लिए सरकारी टेंडर एवं उससे जुड़े रोजगार, सरकारी इमारतों के पास नई दुकानें और सेवाएं भी दी जाएंगी। बड़े जिले उस जिले के कुछ क्षेत्रों में प्रशासनिक प्रतिक्रिया में बाधा डालते हैं, जैसे कि अमरावती जिले के विभाजन से पहले सबसे दूर तक का तालुका जिला मुख्यालय से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर ही दूर था, इसलिए तालुका के लोग प्रशासनिक अधिकारियों को जिला मुख्यालय तक लगभग तीन घंटे की यात्रा करनी पड़ती थी। एक नया जिला प्रशासन को लोगों के करीब ला सकता है, यानी कि यहाँ पे लोग पहले से स्वशासित होना चाह रहे थे। अभी एक अगर हम यहाँ पे एक्सपेंसिव मान लो तुरंत इन्हें हम फिफ्थ शेड्यूल में नहीं डाल पा रहे हैं, बट अगर हम इनको इनके शासन के लिए अलग-अलग क्षेत्र ही प्रदान कर दे तो ये आसानी दे सकता है। नए जिलों में जिला विशिष्ट योजनाओं की अधिक आकर्षित योजनाएं आ सकती हैं, जैसे सरकार कृषि अनुसंधान और सहायता केंद्र या प्रभा-, प्रतिभाशील, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवासीय विद्यालय भी स्थापित कर सकता है। राज्य सरकार पिछड़े जिलों के लिए बेहतर फंडिंग प्रदान कर सकती है और इससे स्थानीय आबादी को भी लाभ होगा। कई राज्य राजनीतिक उद्देश्यों के चलते मौजूदा जिलों का पुनर्गठन करते हैं और नए जिले बनाते हैं, जैसे कि सत्तारूढ़ पार्टी के समर्थन करने वाले नए जिलों को बढ़ाने के लिए उसके फायदेमंद भी हो सकते हैं। यानी कि जो रीजनल पार्टीज कहती हैं कि हमारी वॉइस नहीं सुनी जा रही है, किसी प्रकार से नए क्षेत्र को देखा नहीं जा रहा है, तो हमको ये समझ में आता है कि हाँ, हो सकता है पर्टिकुलरली उन एरियाज में प्रॉब्लम हो। इससे लंबे समय से जिले मुख्यालय एवं जीवन व्यापन में लागत बढ़ सकती है। सरकार को विभिन्न विभागों के लिए कार्यालय स्थान ढूंढना होगा और नए पदों पर भर्ती भी करनी होगी। इन सब के लिए बहुत बड़ा सरकारी खजाना चाहिए होगा और सरकार को भूमि अधिग्रहण की चुनौतियों का भी सामना करना पड़ेगा। कई राज्यों में जिला परिषद और पंचायत समितियों को भी बहुत अधिक शक्तियां प्राप्त नहीं हैं, इसलिए ये अधिकारी अपनी अधिकांश शिकायतें कलेक्टर के पास ले जा ले जाते हैं। इन निकायों को सशक्त बनाने के लिए छोटे जिले बनाना वास्तविक अर्थ में विकेंद्रीकरण के विरुद्ध भी माने जा रहे हैं। यदि जिला अगर बहुत छोटा है तो प्रशासन और उसी उससे जुड़ी हुई जो भी मशीनरी है उसका कम उपयोग होगा। इसलिए अधिक और छोटे जिले के निर्माण से राज्यों को कई जिलों का प्रबंधन भी कठिन पड़ता है। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है, क्योंकि हमने अगर आपको मेंस का क्वेश्चन इससे अगर आपको UPSC में मेंस का क्वेश्चन आया कि क्या बहुत सारे जिले बनाने से लद्दाख में पांचवें शेड्यूल या पांचवें अनुसूची में आने की जो प्रेरणा थी वो ख़त्म हो जाएगी, तो आप खुद ही समझने की कोशिश कर सकते हैं। ये पूरा सेक्शन आपको उस अंडरस्टैंडिंग तक पहुंचने में हेल्प करेगा। दूसरी चीज़, यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी देखा गया है कि सरकार कौन से या पार्लियामेंट कौन से आर्टिकल के अतिरिक्त, यहाँ पे कौन से आर्टिकल आर्टिकल के अंतर्गत, माफ़ कीजिएगा ना कि अतिरिक्त, नए राज्य बनाती है, राज्यों के स्थान को छोटा करती है या फिर दो राज्यों को जोड़ के राज्य का स्थान बड़ा करती है। तो ये आपको याद होना चाहिए। कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद तीन। तो ऐसे सवाल अगर आते हैं तो उसको तुरंत सॉल्व करने की कोशिश करें। Thank you so much everyone, stay updated.